जय माता दी, जय माँ कामाख्या। देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से आप नवरात्रि में दुर्गा सप्तशती का अनुष्ठान कैसे करें, आज इसके बारे में आप सुनेंगे। यदि किसी ने अनुष्ठान अभी तक नहीं किया है तो आज उनको ये महत्वपूर्ण ज्ञान मिलने वाला है। ओम ह्रीं दुन दुर्गाय नमः या ओम ह्रीं चंडिकाय नमः। तो नवरात्रि में मां की उपासना के लिए दुर्गा सप्तशती के अनुष्ठान की विधि हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। तो दुर्गा सप्तशती में जो तेरह अध्याय दिए गए हैं, हर अध्याय का अपना अपना महत्व है। व्यक्ति अपनी संकल्प के अनुसार, अपनी कामना पूर्ति के अनुसार अध्याय का पाठ कर सकता है। चाहे सौ पाठ करे, पचास पाठ करे, उसी के अनुसार उसकी कामना पूर्ति होती है। तो चूँकि दुर्गा सप्तशती की किताब में तो नहीं दिया गया है कि इन तेरह अध्याय में किस किस अध्याय से क्या चीज़ प्राप्त हो सकती है आपको, परंतु आज हम आपको यह रहस्यमय ज्ञान प्रस्तुत कर रहे हैं कि आप यदि पूरी दुर्गा सप्तशती का पाठ नहीं कर सकते, चाहे हिंदी में हो या अपनी स्थानीय भाषा में हो या संस्कृत में हो, तो हम आपको ये बता रहे हैं कि कौन-कौन से अध्याय से पाठ, एक ही अध्याय का पाठ लगातार करने से आपको क्या चीज हासिल हो सकती है। तो चलते हैं प्रथम अध्याय। यह प्रथम अध्याय का बारंबार नवरात्रि में पाठ करने से हर प्रकार की चिंता मिटाने के लिए इसका पाठ किया जाता है, सिर्फ चिंता मिटाने के लिए। यदि आपको किसी चीज की चिंता है, मकान की चिंता है, प्रॉपर्टी की चिंता है, धन संपत्ति की चिंता है, बेटे बेटी की चिंता है, या कोई सांसारिक चिंता आपको लगी हुई है, डर बैठा हुआ है कि पुलिस थाना हो सकता है, कोर्ट कचहरी हो सकती है, घर से बेरोजगार होने की चिंता है, तो आप नवरात्रि में प्रथम अध्याय का पाठ कंटिन्यू लगातार करते रहें। यदि द्वितीय अध्याय, अब द्वितीय अध्याय पे आते हैं कि यदि द्वितीय अध्याय क्या कहता है कि मुकदमा, झगड़ा आदि में विजय प्राप्त करने के लिए श्री दुर्गा सप्तशती के दूसरे अध्याय का लगातार पाठ करना चाहिए।
यदि आपका कोई कोर्ट केस चल रहा हो, ज़मीन जायदाद का कोर्ट केस हो, सामाजिक हो, राजनीतिक हो, किसी भी प्रकार का हो, तो मुकदमे में या झगड़ों में या पुलिस केस में विजय प्राप्त करना है तो मनुष्य को द्वितीय अध्याय का नवरात्रि में पाठ करना चाहिए या पाठ करा भी सकता है। किसी ब्राह्मण से संकल्प देकर के अपनी कामना पूर्ति के लिए इनका पाठ कराना चाहिए। यदि मनुष्य को शत्रु से छुटकारा पाना हो, चाहे उसका पड़ोसी हो, चाहे उसका रिश्तेदार हो, चाहे उसका सगा भाई हो, कोई भी शत्रु हो सकता है आपका, तो शत्रु से छुटकारा पाना हो तो तीसरे अध्याय का लगातार पाठ करते रहना चाहिए। आपको नहीं मालूम कि आपका कौन शत्रु है, गुप्त शत्रु भी हो सकता है, तो वह शत्रु का नुकसान अवश्य होगा ही होगा, आपको बोलने की जरूरत नहीं है। तो शत्रु से आपको छुटकारा मिल सकता है तीसरे अध्याय का लगातार नवरात्रि में केवल तीसरे अध्याय का पाठ करने से। और यदि कोई व्यक्ति कहता है कि साहब मेरे को तो शत्रु भी नहीं है, कोई मुकदमा भी नहीं है, कोई चिंता भी नहीं है, तो वो कहता है कि मुझे केवल भक्ति चाहिए, शक्ति चाहिए और दर्शन चाहिए माता के, तो उसे चतुर्थ अध्याय का लगातार पाठ करना चाहिए। चतुर्थ अध्याय का पाठ करने से भक्ति, शक्ति तथा दर्शन प्राप्त होते हैं। तो ये चतुर्थ अध्याय ही जो मनुष्य हैं उनके लिए बहुत ही काम का पाठ है। मतलब जो साधक मनुष्य हैं, जो साधना करते हैं और जिन मनुष्यों को देवी माँ के लिए तरसते हैं कि हमें उनके सपने में भी दर्शन हो जाए, सपने में भी वो आ जाए, तो उसे चतुर्थ अध्याय का पाठ करना चाहिए। इससे भक्ति प्राप्त होती है, शक्ति प्राप्त होती है और दर्शन प्राप्त होते हैं, क्योंकि इसमें भगवती दुर्गा जी का उत्तम वचन द्वारा स्तवन है, इसीलिए इसके अंदर आपको भक्ति, शक्ति और सब कुछ प्राप्त हो सकती है। और पंचम अध्याय में भक्ति, शक्ति तथा दर्शन पंचम अध्याय से भी यही प्राप्त होता है। तो मनुष्य जो साधक मनुष्य हैं, जो देवी कृपा प्राप्त करना चाहते हैं या जिनके शरीर में देवी जी ज्यादा आती है, उन मनुष्यों को चतुर्थ और पंचम अध्याय का पाठ ज्यादा से ज्यादा करना चाहिए और इसी का हवन भी कराना चाहिए, क्योंकि पंचम अध्याय में स्तुति है, उसमें भी स्तुति है। नमो देव्ये महादेव्ये शिवाय सततम नमः नमः प्रकृते भद्राय निहिता प्रणता स्मताम।
तो इस प्रकार से ये चतुर्थ अध्याय में भी शक्रादय स्तुति है और पंचम अध्याय में भी स्तुति है। दोनों के, के पाठ और हवन करने से भक्ति, शक्ति तथा दर्शन प्राप्त होता है। तो जो मनुष्य माँ भगवती जगत जननी के दर्शन के लिए तरस रहा हो, जो भगत माँ जगत जननी को कृपा प्राप्त करना चाहता है, भक्ति प्राप्त करना चाहता है, उनसे शक्ति प्राप्त करना चाहता है, परोपकार करना चाहता है, उनके दर्शन करना चाहता है, तो उस मनुष्य को हमेशा ये दो अध्याय का पाठ अवश्य करना चाहिए। दोनों अध्याय में एक में शक्रादय स्तुति बताई गई है और दूसरे के अंदर भी स्तुति ही है। नमस्तस्यै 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 नमो नमः वाली स्तुति है। यदि आपको कोई डर लगता हो, कोई शक हो, कोई बाधा हो, और बाधा है भूत, प्रेत, पिशाच, चुड़ैल, डाकन, जिन, जन्नाद इस प्रकार की बाधा है, तो ऐसे मनुष्य को छठे अध्याय का पाठ करना चाहिए, कराना चाहिए और सुनना भी चाहिए। तो छठे अध्याय का महत्व यह है कि यदि मनुष्य को किसी से डर लगता हो, ऊपरी बाधा हो, कोई शक लगता हो, रात को डर लगता हो, या फिर कोई बाधा हो, ऊपरी बाधा, उसे हटाना हो, तो उसे छठे अध्याय का पाठ करना चाहिए। सप्तम अध्याय जो वह है, यह हर कामना पूर्ण करता है। सप्तम अध्याय बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो कामना पूर्ति के लिए नवरात्रि मनाते हैं, इस सप्तम अध्याय के अंदर चंड मुंड का वध का वर्णन किया गया है, यानी चामुंडा मां की कृपा प्राप्त होती है। तो हर कामना आपकी इस सप्तम अध्याय से पूरी हो सकती है। और वशीकरण करना हो किसी का या वशीकरण शक्ति प्राप्त करना हो तो आपको अष्टम अध्याय का पाठ करना चाहिए। पूरा नवरात्रि में अष्टमी अष्टम अध्याय का पाठ करिए, वशीकरण शक्ति आपको प्राप्त हो सकती है, क्योंकि इसके अंदर रक्त बीज नामक जो वध राक्षस है उसका वध होता है। और रक्त बीज का मतलब होता है तृष्णा, यानी आपकी तृष्णा का अंत यहाँ पे हो जाएगा तो निश्चित तौर से आप में वशीकरण शक्ति प्राप्त हो जाती है। यदि आपके परिवार में कोई व्यक्ति गुम गया हो, आ ही नहीं रहा हो, पता ही नहीं चल पा रहा हो कहाँ गया हो, तो गुमशुदा की तलाश के लिए या फिर हर प्रकार की कामना पूर्ति के लिए या पुत्र प्राप्ति के लिए नवम अध्याय का पाठ करना चाहिए, जिसमें निशुंभ का वध के बारे में बताया गया है। और दसम अध्याय में गुमशुदा की तलाश, हर प्रकार की कामना और पुत्र आदि के लिए नवम और दसम अध्याय दोनों जो है ये पुत्र आदि प्राप्त करने के लिए बताए गए हैं। तो दसम अध्याय जो है एक तरीके से शुंभ का वध बताया गया है। अब एकादश अध्याय में आते हैं तो देवताओं के द्वारा देवी की स्तुति के बारे में बताया गया है। तो इससे व्यापार व सुख संपत्ति प्राप्त होता है। इसलिए जो व्यवसायी हैं, जो बिजनेसमैन हैं, <coughs> उन्हें तो एकादश अध्याय का ही पाठ ज्यादा से ज्यादा नवरात्रि में कराना चाहिए, क्योंकि इसमें भी माँ भगवती भुवनेश्वरी देवी का ध्यान होता है और उनकी स्तुति गाई जाती है। तो जो बिजनेसमैन है, इंडस्ट्री वाले हैं, जिनको धन की आवश्यकता है, जिनको सुख संपत्ति की प्राप्ति करना हो, तो उन मनुष्यों को जो भौतिकवादी सुख चाहते हैं उन्हें उपवास रख करके एकादश अध्याय का पाठ करना चाहिए ज्यादा से ज्यादा नवरात्रि में। और जो व्यक्ति मान सम्मान का भूखा होता है उसको बारहवें अध्याय का पाठ करना चाहिए। और भक्ति प्राप्त करना हो किसी मनुष्य को तो उसे तेरहवें अध्याय का पाठ करना चाहिए। इस प्रकार से ये दुर्गा सप्तशती में तेरह अध्याय का अलग अलग महत्व दिया गया है। यदि किसी व्यक्ति को इस संबंध में और कोई ज्यादा जानकारी चाहिए तो वह देवराधा ट्रस्ट से संपर्क कर सकते हैं कि किस अध्याय से क्या चीज प्राप्त हो सकती है। दुर्गा सप्तशती का पाठ करने की कई सिद्ध विधियां भी हैं। सामान्य विधि भी है, वकार विधि भी है, संपुटित पाठ विधि भी है। तीन प्रकार से दुर्गा सप्तशती का पाठ किया जाता है। अब हम चलते हैं सामान्य विधि। सामान्य क्या है कि दुर्गा सप्तशती का पाठ करना हो तो उसमें नवार्ण मंत्र का जप किया जाता है और सप्तशती का न्यास करने के बाद में तेरह अध्याय का पाठ किया जाता है। पुराने काल से कीलक, कवच और अर्गला का पाठ भी सप्तशती के मूल मंत्र के साथ में ही किया जाता रहा है। यानी जो भी व्यक्ति दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहता है उसे अर्गला, कीलक, कवच इसका पाठ भी करना चाहिए। उसके बाद में नवार्ण मंत्र का जप करके न्यास करके तेरह अध्याय का पाठ करना चाहिए। यही सामान्य विधि है और सर्वसुलभ विधि है, इसमें किसी प्रकार का कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए।
और अभी जो वर्तमान की जो किताब है, उसमें देवी अथर्व शीर्ष कुंजिका मंत्र, वेदोक्त रात्रि सूक्त, देवी सूक्त, ये भी जोड़ दिए गए हैं, जिससे साधक एक घंटे में देवी पाठ कर सकते हैं। तो ये हो गई वकार विधि। अब आपको वकार विधि बताते हैं। यह विधि भी अत्यंत सरल मानी गई है। इस विधि में प्रथम दिन एक पाठ प्रथम अध्याय किया जाता है, दूसरे दिन दो पाठ यानी द्वितीय तृतीय अध्याय किया जाता है, और तीसरे दिन एक पाठ चतुर्थ अध्याय का करते हैं, और चौथे दिन चार पाठ पंचम के करते हैं, षष्ठम सप्तम व अष्टम अध्याय, पांचवें दिन दो अध्यायों का पाठ नवम दसम अध्याय, और छठे दिन ग्यारह अध्याय, और सातवें दिन दो पाठ द्वादश एवं त्रयोदश अध्याय करके एक आवृत्ति सप्तशती की होती है। इसका यह नियम है, इसको वकार विधि कहा जाता है। इसका प्रयोग बहुत कम करते हैं, क्योंकि जो सामान्य विधि है उसी का ही प्रयोग ज्यादा से ज्यादा होता है। हाँ, कुछ तांत्रिक लोग संपुटित पाठ विधि का प्रयोग करते हैं, या फिर कामना सिद्धि के लिए संपुटित पाठ किया जाता है। किसी विशेष उद्देश्य से, विशेष मंत्र से एक बार ऊपर तथा एक नीचे मंत्रों को रख करके संपुटित मंत्र बनाया जाता है और फिर उससे हवन भी करते हैं और पाठ भी किया जाता है। तो ये संपुटित मंत्र जो है इसमें समय अधिक लगता है और शक्तिशाली ज्यादा हो जाता है। अब एक और विधान होता है जिसमें नव चंडी विधि कहा जाता है। इस विधि में नौ ब्राह्मण साधारण विधि द्वारा पाठ करते हैं। एक ब्राह्मण सप्तशती का आधा पाठ करता है, जिसका अर्थ है एक से चार अध्याय का संपूर्ण पाठ। पांचवें अध्याय में देवा उचु नमो देव्ये महादेव्ये से आरंभ करके ऋषि रुवाच तक करता है। एकादश अध्याय का नारायण स्तुति, बारहवां तथा तेरहवां अध्याय इस आधे पाठ को करने से ही संपूर्ण कार्य की पूर्णता मानी जाती है। फिर इसमें एक अन्य ब्राह्मण द्वारा षडंग रुद्राष्टाध्यायी का पाठ किया जाता है। इस प्रकार कुल ग्यारह ब्राह्मणों द्वारा नव चंडी विधि द्वारा सप्तशती का पाठ होता है। पाठ के पश्चात उत्तरांग करके अग्नि स्थापन कर पूर्ण आहुति देते हुए हवन किया जाता है, जिसमें नौ ग्रह की समिधाओं का प्रयोग किया जाता है। सप्तशती के पूर्ण मंत्र को शामिल किया जाता है। श्री सूक्त पुरुष सूक्त, शिव मंत्र, सद सूक्त का प्रयोग होता है। इसके बाद ब्राह्मण भोजन, कुमारी भोजन कुमारी भोजन ये सब किया जाता है। और वाराही तंत्र में कहा गया है कि जो साधन नवचंडी प्रयोग को संपन्न करता है, वह प्राण मुक्त होने तक भय मुक्त रहता है, राज्य, श्री व संपत्ति प्राप्त करता है, ऐसा इसका नियम है। मतलब इतना फल इसमें प्राप्त होता है। अब शतचंडी की विधि भी दी गई है कि माँ की प्रसन्नता हेतु किसी भी दुर्गा मंदिर के नजदीक या दुर्गा मंदिर में सुंदर मंडप तैयार किया जाए, हवन कुंड तैयार किया जाए, पश्चिम या मध्य भाग में दस उत्तम ब्राह्मण योग्य को व्यक्ति को बुलाकर उन सभी के द्वारा अलग अलग मार्कंडेय पुराण की श्री दुर्गा सप्तशती का दस बार पाठ करवाना चाहिए। इसके अलावा प्रत्येक ब्राह्मण से एक एक हजार नवार्ण मंत्र भी जप करवाने चाहिए। शक्ति संप्रदाय वाले शतचंडी यानी 108 पाठ विधि हेतु अष्टमी, नवमी, चतुर्दशी तथा पूर्णिमा का दिन शुभ मानते हैं। इस अनुष्ठान विधि में नौ कुमारियों का पूजन करना चाहिए, जो दो से दस वर्ष तक की होनी चाहिए। इन कन्याओं को क्रमशः कुमारी, त्रिमूर्ति, नारायणी, रोहिणी, कालिका, शांभवी, दुर्गा, चंडिका तथा मुद्रा नामों मंत्रों से पूजना चाहिए। इस कन्या पूजन में संपूर्ण मनोरथ सिद्धि हेतु ब्राह्मण कन्या, यश हेतु क्षत्रिय कन्या, धन के लिए वैश्य की कन्या, पुत्र प्राप्ति हेतु क्षुद्र कन्या का पूजन करना चाहिए। इन सभी कन्याओं का आह्वान प्रत्येक देवी का नाम लेकर के करना चाहिए, जैसे कि मैं मंत्राक्षरमयी लक्ष्मी रूपिणी, मातृ स्वरूपिणी तथा साक्षात नव दुर्गा स्वरूपिणी कन्याओं का आह्वान करता हूं तथा प्रत्येक देवी को नमस्कार करता हूं। इस प्रकार से बोलना चाहिए, इस प्रकार से प्रार्थना करनी चाहिए और वेदी बनाई जानी चाहिए। उस वेदी में सर्वतोभद्र मंडल बनाना चाहिए, कलश स्थापना करके पूजन अर्चन करना चाहिए। शतचंडी विधि अनुष्ठान में यंत्रस्य कलश, श्री गणेश, नवग्रह, मातृका, वास्तु, सप्तऋषि, सप्त चिरंजीव, चौसठ योगिनी, क्षेत्रपाल देवता और अन्य देवताओं का वैदिक पूजन होता है। इसके पश्चात चार दिनों तक पूजा सहित पाठ करना चाहिए। पांचवें दिन हवन करना चाहिए।
इसके अलावा भी बहुत सारी विधियाँ हैं। अनुष्ठान करने की माँ भगवती की प्रतिलोम विधि है, कृष्ण विधि है, चतुर्दश विधि है, अष्टमी विधि है, सहस्त्र चंडी विधि है। ददाती विधि, प्रतिग्रहाती विधि, ये अत्यंत गोपनीय विधियाँ भी इस शतचंडी यज्ञ में प्रयोग किया जाता है। इन सबका अलग अलग प्रयोग है अलग अलग तरीके से मेथडोलॉजी है, पद्धति है, जिससे साधक की इच्छित वस्तुएँ प्राप्त कर सकता है माँ भगवती से। बशर्ते कि आपको ऐसा योग्य शास्त्री या योग्य यज्ञाचार मिलना चाहिए जो इन सब विधि के बारे में अच्छे से जानता हो। कुछ लोग दुर्गा सप्तशती के पाठ के बाद हवन खुद की मर्ज़ी से कर लेते हैं और हवन सामग्री भी खुद की मर्ज़ी से ले लेते हैं। ये उनकी गलतियों को सुधारने के लिए है। दुर्गा सप्तशती के वैदिक आहुति की सामग्री हम आपको बता रहे हैं कि प्रथम अध्याय, एक पान देशी घी में भिगो करके एक कमलगट्टा, एक सुपारी, दो लौंग, दो छोटी इलायची, गूगल, शहद, ये सब चीज़ें सुरवा में रख करके खड़े होकर के आहुति देना चाहिए। ये वैदिक आहुति की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे तांत्रिक आहुति की बात नहीं कर रहे हैं। द्वितीय अध्याय जब समाप्त तो हो जाता है तो उस समय पे प्रथम अध्याय की सामग्री के अनुसार लेना चाहिए, बस उसमें गूगल विशेष होता है। और तृतीय अध्याय जब समाप्त हो जाता है तो उसमें सभी सामान जो पहले अध्याय में हमने बताया है कि एक कमल गट्टा हो गया, एक सुपारी हो गई, पान हो गया, देशी घी में भिगोया हुआ, दो छोटी इलायची, गूगल, शहद, ये सब चीज़ें रख करके और स्पेशली इस तृतीय अध्याय में श्लोक नंबर 38 में शहद से आहुति अवश्य करना चाहिए। चतुर्थ अध्याय में सामान सब कुछ वही है, बस इसमें एक ध्यान रखें कि श्लोक नंबर एक से ग्यारह मिश्री व खीर से हवन करना चाहिए। चतुर्थ अध्याय के मंत्र संख्या 24 से 27 तक इन चार मंत्रों की आहुति नहीं देते हैं। यह अवश्य ध्यान रखें और ध्यान से सुने कि चतुर्थ अध्याय का जब हवन होता है तो इस हवन में मंत्र संख्या 24 से लेकर के 27 तक इन चार मंत्रों की आहुति नहीं होती है। ऐसा करने से यदि कोई व्यक्ति गलती से भी हवन कर देता है तो देह का नाश होने की संभावना ज़्यादा होती है। इस कारण इन चार मंत्रों के स्थान पर श्री महालक्ष्मी नमः या फिर ओम चंडिकाय नमः बोल करके आहुति देना चाहिए बाद में।
इन चार मंत्रों का केवल पाठ करना चाहिए। इनका पाठ करने से सब प्रकार का भय नष्ट हो जाता है। तो यहाँ पे ज्ञान की बात ये सामने आई है कि पूरी सप्तशती में जो चार मंत्र दिए गए हैं चतुर्थ अध्याय में चौबीस से लेकर के सत्ताईस तक, इनकी आहुति देने से पूरी सप्तशती का जो पुण्य आपको प्राप्त होता है वो नष्ट हो जाता है। अब पंचम अध्याय की सामग्री के अनुसार श्लोक नंबर नौ, इसमें जो आहुति दी जाती है वह कपूर, पुष्प व ऋतु फल से ही देना चाहिए। इसी प्रकार षष्ठम अध्याय में श्लोक नंबर तेईस की में भोजपत्र से आहुति देना चाहिए। इसी प्रकार सप्तम अध्याय में श्लोक नंबर दस में दो जायफल, श्लोक नंबर उन्नीस में सफेद चंदन और श्लोक नंबर सत्ताईस में इंद्र जो से आहुति देनी चाहिए। यानी ये सब सामग्री आपको ला करके रखना है। और आपको ज्ञान नहीं हो तो जो पंडित जी आएँगे उनको ये ज्ञान होना अत्यंत आवश्यक है। अगर आपको ये सामग्री नहीं बताते हैं तो समझो उन पंडित जी को ज्ञान नहीं है। अष्टम अध्याय में जब हवन करते हैं तो श्लोक संख्या चौवन और बासठ में लाल चंदन पान के पत्ते के ऊपर रख करके हवन करना चाहिए। इसी प्रकार नवम अध्याय में श्लोक संख्या सैंतीस में एक बेलफल और श्लोक नंबर चालीस में गन्ने के टुकड़े से हवन करना चाहिए। और अध्याय नंबर दस में श्लोक संख्या पांच में समुद्री झाग से हवन करना चाहिए और श्लोक नंबर इकतीस में कत्थे से हवन करना चाहिए। इसी प्रकार एकादश अध्याय में श्लोक संख्या दो से लेकर के तेईस तक पुष्प व खीर से हवन करना चाहिए। श्लोक संख्या उनतीस में गिलो से हवन करना चाहिए, इकतीस में भोजपत्र से हवन करना चाहिए, श्लोक नंबर उनचालीस में पीली सरसों से हवन करना चाहिए, श्लोक नंबर बयालीस में माखन मिश्री से हवन करना चाहिए, श्लोक नंबर चौवालीस में अनार व अनार के फूल से हवन करना चाहिए और श्लोक संख्या उनपचास में पालक से हवन करना चाहिए और श्लोक संख्या चौवन और पिचपन में फूल चावल इनसे हवन करना चाहिए। और रहा अब द्वादश अध्याय, तो इसमें श्लोक संख्या दस में नींबू काटकर रोली लगा करके हवन करना चाहिए। श्लोक संख्या तेरह में काली मिर्च से हवन करना चाहिए। श्लोक संख्या सोलह में बाल खाल से हवन करना चाहिए और श्लोक संख्या अट्ठारह में कुशा से हवन करना चाहिए और श्लोक संख्या 19 में जायफल से हवन करना चाहिए और कमल गट्टे से हवन करना चाहिए। श्लोक संख्या 20 में ऋतुफल से फूल, चावल और चंदन से हवन करना चाहिए। श्लोक नंबर 21 में हलवा पूड़ी से हवन करना चाहिए और श्लोक नंबर 40 में कमल गट्टे, मखाने और बादाम से हवन करना चाहिए। द्वादश अध्याय की बात कर रहा हूं। और श्लोक संख्या 41 में इत्र, फूल और चावल से हवन करना चाहिए।
अब आखिरी में आता है त्रयोदश अध्याय यानी तेरहवां अध्याय। इसमें श्लोक संख्या सत्तावीस से उनतीस तक फल फूल से हवन करना चाहिए। इस प्रकार से जो दुर्गा सप्तशती का पूर्ण फल प्राप्त करना चाहते हो तो ये बहुत सारे विशेष विशेष श्लोक हैं दुर्गा सप्तशती में, जिनसे आपकी कामना पूर्ति होती है। उसके लिए विशेष हवन सामग्री का प्रयोग किया जाता है, जो हमने आपको बताया। यदि किसी व्यक्ति को इन अध्याय में कौन से श्लोक में कौन सी सामग्री के बारे में यदि कोई सूचना चाहिए तो आप देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से यह सूचना व्हाट्सएप के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं, परंतु अपना परिचय अवश्य आपको देना होगा, तभी यह जानकारी आपको व्हाट्सएप के माध्यम से प्राप्त हो सकती है। जैसा कि बताया गया है कि नवरात्र में शतचंडी अनुष्ठान करते हैं, बहुत से उसमें यंत्र कलश का स्थापना करते हैं, गणेश जी की स्थापना करते हैं, नवग्रह की स्थापना करते हैं, सभी पीठ पूजन बताते, पीठ बनाते हैं, वैदिक पूजा होती है, अखंड दीप की व्यवस्था अवश्य करते हैं और देवी प्रतिमा की अंगन्यास अवश्य करते हैं, इनकी विधिवत पूजन अर्चन की जाती है, न दुर्गा पूजा होती है, ज्योति पूजा होती है, बटुक गणेश सहित कुमारी पूजन होती है, अभिषेक होता है, नांदी श्राद्ध कर्म होना चाहिए, रक्षाबंधन होना चाहिए, पुण्यवाचन होना चाहिए, मंगल पाठ होना चाहिए, गुरु पूजा होनी चाहिए, तीर्थ का आह्वान होना चाहिए, मंत्र स्नान होना चाहिए, आसन की शुद्धिकरण करना चाहिए, प्राणायाम की शुद्धि करना चाहिए, भूत शुद्धि करना चाहिए, प्राण प्रतिष्ठा भी करना चाहिए। अंतर्मात्र का न्यास, बहिमात्र का न्यास, षष्ठी न्यास, स्थिति न्यास, शक्ति कलश न्यास, शिव कला न्यास और हृदय आदि न्यास, षोड़श न्यास, विलोम न्यास, तत्व न्यास, अक्षरा न्यास, व्यापक न्यास, ध्यान, पीठ पूजा, विशेष ध्याय, क्षेत्रों का कीलन, मंत्र पूजा, विविध मुद्रका आदि विधि, आवरण पूजा एवं प्रधान पूजा, ये सब शास्त्रीय पद्धति के अनुसार होता है। ये विस्तृत विधि कही गई है। इसकी पूजा करने से इच्छित जो व्यक्ति करता है, भक्तों को इच्छित चीज अवश्य प्राप्त होती है और अन्य जो पूजा पद्धति की सहायता से भगवती आराधना करते हैं उनका भी काम तो बनता है, परंतु काम होने में समय लग सकता है। तो जैसा कि हमारे द्वारा पहले बताया गया है आपको कि पाठ किस प्रकार से करना चाहिए तो साधक जो भी मनुष्य है पाठ करता है, उसे स्नान करके, पवित्र होकर के, आसन शुद्धि की क्रिया संपन्न करके शुद्ध आसन पर बैठना चाहिए। साथ में शुद्ध जल, पूजन सामग्री और दुर्गा सप्तशती की पुस्तक रखना चाहिए। पुस्तक को अपने सामने लकड़ी के पटे के ऊपर शुद्ध आसन पर विराजमान करना चाहिए। ललाट में अपनी रुचि के अनुसार भस्म लगा लें, चंदन लगा लें, रोली लगा लें, कुमकुम लगा लें। यदि शिखा हो, चोटी हो तो चोटी को बांधना चाहिए। फिर पूर्वाभिमुख होकर के मतलब पूर्व में मुख रख करके तत्व शुद्धि के लिए चार बार आचमन करना चाहिए। ओम एम आत्मतत्तम शोधयामी नमः स्वाहा, ओम ह्रीं विद्या ततम शोधयामी नमः स्वाहा, ओम क्लीं शिव ततम शोधयामी नमः स्वाहा, ओम ऐं ह्रीं क्लीं सरततम शोधयामी नमः स्वाहा। इस प्रकार से ये आचमन करना चाहिए तत्व शुद्धि के लिए। उसके पश्चात प्राणायाम करना चाहिए। गणेश आदि जो देवता हमने आह्वान किए हैं, उन सबको प्रणाम करके, गुरुजनों को प्रणाम करके, फिर कुश की पवित्री धारण करना चाहिए मंत्रोच्चारण के माध्यम से। और लाल फूल, अक्षत और जल लेकर के संकल्प लेना चाहिए। ये सब पूरा विधि विधान विधि विधान से सप्तशती का पाठ और अनुष्ठान करने पर ब्राह्मण लोग ही ये सब काम आपको करवा सकते हैं, आप अकेले कुछ नहीं कर सकते। तो इस प्रकार से संकल्प का भी एक विशेष महत्व होता है, परंतु संकल्प तब होता है जब आप सकाम भाव से दुर्गा सप्तशती या फिर माँ भगवती की आराधना कर रहे हो। परंतु यदि निष्काम भाव से आप कर रहे हैं कि माँ भगवती बस तेरी कृपा बनी रहे, हमें कुछ भी नहीं चाहिए, तू जो देगी वह स्वीकार है, इसको निष्काम भक्ति बोलते हैं। तो निष्काम भक्ति में संकल्प की आवश्यकता नहीं होती है। निष्काम भक्ति में सिर्फ हम उस भगवती से अगाध प्रेम करते हैं, अनंत प्रेम करते हैं। तो इस प्रकार से देवी जी का ध्यान करना चाहिए, पंचोपचार या षोडश उपचार पूजा करना चाहिए, पुस्तक का पूजन करना चाहिए और उसके बाद योनि मुद्रा का प्रदर्शन करके भगवती को प्रणाम करना चाहिए। फिर मूल नवार्ण मंत्र से पीठ आदि में आधार शक्ति की स्थापना करके पुस्तक को विराजमान करके शापोद्धार अवश्य करना चाहिए। क्योंकि सप्तशती का पाठ करते हैं तो ऐसा कहा गया है कि इस सप्तशती को श्री भोलेनाथ ने किलित कर रखा है, तो उसे उत्कीलन करना होता है। तो इसके लिए शापोद्धार का पाठ हर पाठ करने वालों को अवश्य करना चाहिए। यानी कि दुर्गा सप्तशती का पाठ करने का मतलब हो गया है, एक विशेष विधान है। उस विधान का पालन करने पर ही दुर्गा सप्तशती के पाठ का फल प्राप्त होता है। और यह विधान आपको विशेष तौर से अपने गुरु से सीखना चाहिए, उनके सानिध्य में रह करके तब पाठ करना चाहिए। अब आपके पास इतना समय होना चाहिए, क्योंकि आपके पास समय नहीं है। आज के जमाने में समय की बड़ी कमी होती है हर मनुष्य के पास में, इसलिए किसी ब्राह्मण से जिसने इसकी दीक्षा ली हो, शिक्षा ली हो, पढ़ाई की हो, उससे अपने घर में पाठ कराना चाहिए। तो इसके शापनानुग्रह भी किया जाता है, उत्कीलन किया जाता है, उसके बाद में पाठ वगैरह करना चाहिए। उसके भी उत्कीलन करने के, शापोद्धार करने के भी दुर्गा सप्तशती में जो है 20 मंत्र दिए गए हैं। मतलब दुर्गा सप्तशती को शापित या किलित किया गया है, उसका उत्कीलन करने के लिए, यानी ताला खोलने के लिए ये 20 मंत्र का पाठ अवश्य करना चाहिए, तभी शापोद्धार होता है। और उसके बाद ही देवी जी की, मतलब महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती की कृपा प्राप्त होती है। और मनुष्य को, जैसा कि मैंने कहा है, अर्गला, कीलक, कवच का पाठ अवश्य करना चाहिए, तभी जो है ये शक्तियां आपको प्राप्त हो सकती है। तो इस प्रकार से दुर्गा सप्तशती का पाठ जब तक कि आप कोई प्रशिक्षण न ले लें, किसी गुरु से ज्ञान प्राप्त न कर लें, गुरु से उसको, उसका तरीका, मेथडोलॉजी न सीख ले पाठ करने की कि किसके बाद क्या पाठ करना है, तब तक दुर्गा सप्तशती का पाठ नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह किताब पूर्ण रूप से एक तंत्रात्मक किताब है। क्योंकि इस किताब का पाठ करने से दुर्गा सप्तशती के जो 13 अध्याय हैं, अर्गला, कीलक, कवच और रात्रि सूक्त, ये सब पाठ करने से आपको विशेष कृपा प्राप्त होती है। और यदि आप उन माँ भगवती की कृपा को आप सहन नहीं कर सके तो आपको नुकसान भी हो सकता है। आर्थिक नुकसान हो सकता है, शारीरिक नुकसान हो सकता है, मानसिक नुकसान हो सकता है। इसलिए विधि विधान का पालन अवश्य करें। जैसा कि मैंने कहा है आपको कि ये दुर्गा सप्तशती के जितने भी 700 मंत्र हैं, सप्तशती यानी 700 मंत्र हैं, यह मंत्र को किलित किया गया है। स्वयं भोलेनाथ ने इसका दुरुपयोग न कर सके, क्योंकि दुर्गा सप्तशती का पाठ करने से मनुष्य के पास में मारण, मोहन, उच्चाटन, वशीकरण, विद्वेषण और उत्कीलन, ये जो दोष होते हैं, किसी को हराना, किसी को स्तंभित करना, ये सब चीजें, ये शक्तियां, छह शक्तियां प्राप्त होती है और फिर इसका दुरुपयोग हो सकता है, इसलिए इसको कीलित किया गया है। तो इस कीलन को उत्कीलन करना पड़ता है, यानी ताला लगा हुआ है, ताले को पहले खोलना पड़ता है, फिर पाठ करना पड़ता है ताकि उसका लाभ प्राप्त हो सके। तो इसका एक विशेष विधान है, उस विधान के अनुसार ही दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहिए, तो ही फल की प्राप्ति होती है। जय माता दी, जय माँ कामाख्या। और दुर्गा सप्तशती में जो कुंजी का स्त्रोत दिया गया है, उस कुंजी का स्त्रोत में एक लाइन जो गीता प्रेस गोरखपुर की दुर्गा सप्तशती की किताब है उसमें से डिलीट की है, मतलब उसमें वो लाइन नहीं लिखा गई है, यानी दुर्गा कुंजी का स्त्रोत जो है वो अधूरा कुंजी का स्त्रोत है, इसलिए आपको किसी प्रकार का फल मिलने की संभावना नहीं है। तो मेरी आपसे विनम्र निवेदन है कि वह एक लाइन अवश्य कहीं से प्राप्त करें, या देव राधा ट्रस्ट से भी आप प्राप्त कर सकते हैं। हम आपको वो लाइन लिख करके दे सकते हैं, तभी वो कुंजी का स्त्रोत का पाठ करेंगे तो फल की प्राप्ति होगी, अन्यथा आपको फल की प्राप्ति नहीं होगी, चाहे आप कुंजी का स्त्रोत का कितना ही पाठ कर लें, कितना ही हवन कर लें। उस कुंजी का स्त्रोत में एक लाइन म्लाम ब्लीम ब्लूम बुल विस्तीन कुंजी का नमो नमः, ये लाइन को हटा दिया गया है या डिलीट कर दिया गया है, या जो भी उनकी मंशा रही हो वो जाने, तो इसकी वजह से कुंजी का स्त्रोत के पाठ का फल प्राप्त नहीं होता है। तो आपको ये लाइन अवश्य जोड़ें, उसके बाद में ही आपको कुंजी का स्त्रोत का फल की प्राप्ति होगी। जय माता दी, जय माँ कामाख्या। देव राधा ट्रस्ट के द्वारा दुर्गा सप्तशती रहस्य ये नामक किताब लिखी गई है। तो देव राधा ट्रस्ट से आप चाहें तो ये नवरात्रि रहस्य, दुर्गा सप्तशती रहस्य, गुप्त सप्तशती रहस्य और बीजात्मक दुर्गा सप्तशती रहस्य नामक किताब लिखी गई है। आप चाहें तो ये किताब इस नवरात्रि के विशेष पावन पर्व पर आप प्राप्त कर सकते हैं। कोड नंबर है 22 मार्च सन उन्नीस सन 2023। आपको यह लिख करके भेजना है तो यह किताब केवल आपको छह सौ रुपये में आपको कुरियर के माध्यम से आपके घर तक भेजी जा सकती है। जय माता दी, जय माँ कामाख्या।